तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। तमाम अपडेट के साथ में एक बार फिर से हम हाजिर, हमारे सहयोगी चंद्रशेखर हमारे साथ कनेक्ट हो गई हैं और एक एक अपडेट आप तक हम पहुंचाएंगे। जो टैली आप ऊपर देख रहे हैं वो हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, क्योंकि वो टैली पर निगाह आप गड़ा कर रखिए।
जी।
लेकिन इस बीच में बड़ी खबर का सिलसिला भी नहीं थम रहा है। एक और बड़ी खबर इस वक्त झुंझुनू उपचुनाव से जुड़ी हुई, पल पल चीजें बदलती हुई और पल पल अपडेट हम आप तक पहुंचाते हुए इन टैलियों के आधार पर मतगणना के कितने राउंड है वो भी हम आपको बता रहे हैं। दस राउंड की मतगणना झुंझुनू में पूरी हो गई है। भाजपा को मिले इकतालीस हजार नौ सौ बयासी वोट, तो ये अपने आप में एक बड़ी खबर हो जाती है। congress यहां पर सिमटती नजर आ रही, सत्रह हजार तीन सौ तिरासी वोट के इर्द गिर्द घूम रही है। राजेंद्र बाबू बढ़त बनाए हुए हैं, राजेंद्र गुड़ा दूसरे नंबर पर लगातार बने हुए हैं बाईस हजार बत्तीस वोट के साथ में। तो ये मौजूदा तस्वीर झुंझुनू की।
और चलिए हमारे साथ विष्णु शर्मा लगातार बने हुए हैं और विष्णु ओवर टू you. जिस तरीके से रुझान सामने आ रहे हैं, फेरबदल हो रहा है, आपके साथ भी तमाम गेस्ट मौजूद हैं।
अब बिल्कुल नतीजों में जो चल रही है मतगणना उसके हर राउंड के बाद अपडेट हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं bjp के लिए ये फायदेमंद है। bjp जहां पिछली बार एक सीट थी सात सीटों में से, इस बार उसे तीन से चार सीटों पर बढ़त है। लगातार शुरुआती दौर में पांच सीटों पर भी बढ़त थी। आ, मेरे साथ bjp के वरिष्ठ नेता और पूर्व नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ है, उनसे बात करते हैं। राठौड़ साहब, bjp को फायदा है, लेकिन जो सात सीटों की बात चल रही थी वो अभी हालांकि उनसे कई पीछे है।
देखिए, rajasthan में सत्तारूढ़ दल ने आज तक किसी उपचुनाव में इतनी सीटें हासिल नहीं की जितनी भारतीय जनता पार्टी करने जा रही है। और विशेष बात यह है कि congress के लोगों ने एक नैरेटिव बनाया। congress के प्रदेश अध्यक्ष ने गमछा उछाल उछाल कर कहा कि ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए रेफरेंडम है, भारतीय जनता पार्टी के लिए समीक्षा है, जन समीक्षा है, और जन समीक्षा लोगों ने कर डाली। हम एक सीट हमारी थी, हम पांच सीटों तक पहुंचेंगे, इससे बड़ी बढ़ोतरी क्या हो सकती है। ग्यारह महीने पहले की सरकार, जिस सरकार को congress ने पर्ची सरकार कहा, उन्होंने congress की पर्ची और खर्ची बंद कर डाली और congress की हालात को दुबला कर डाला, ये सामने आ गया। और मैं समझता हूं कि भारतीय जनता पार्टी और मुख्यमंत्री जो एक साधारण कार्यकर्ता से चलकर उस कुर्सी पर पहुंचे हैं, जिन्हें आम आदमी आजकल आम आदमी का मुख्यमंत्री कह रहा है, उस पर मोहर लग गई। जिस प्रकार का माइक्रो मैनेजमेंट हुआ, प्रदेश अध्यक्ष जी और मुख्यमंत्री जी ने मिलकर किया। congress के नेता चुनाव के अंदर चुनाव से पहले ही हथियार डाल चुके थे। गहलोत साहब कहीं नजर नहीं आए, तीन तीन बार के मुख्यमंत्री। सचिन पायलट साहब ने अपनी औपचारिकताएं पूरी की दो चार सभा करके, और प्रदेश अध्यक्ष जी लगातार गमछा उछालते रहे।
बिखरी हुई congress सामने थी और दूसरी ओर हर बूथ पर संगठित भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता दमदारी से खड़ा था। उसके हाथ में एक तरफ 11 महीने की सरकार के जन कल्याण के काम थे, पारदर्शी शासन के काम थे, मोदी जी की नीतियां और रीतियों के काम की बात थी। वहीं दूसरी ओर जब कार्यकर्ता 11 महीने पहले की सरकार को याद दिलाता था, जहां लूट और झूठ थी, तो निश्चित तौर पर आम व्यक्ति उस बात को याद करते ही भारतीय जनता पार्टी को मुड़ जाता था। ये भारतीय जनता पार्टी नया इतिहास रचने जा रही है और मैं कहता हूं आने वाले समय में भी चाहे स्थानीय निकाय हो, चाहे पंचायत राज संस्थान के चुनाव हो, ये विजय रथ अब रुकने वाला नहीं है।
राठौड़ साहब, झुंझुनू की बात थी, ओला परिवार का कब्जा लगातार वर्षों तक उस सीट पर था। कई नैरेटिव वहां पर फैलाए गए कि BJP जीत नहीं सकती, आपको लेकर भी कई मामले बनाए कि साहब उनको इसलिए चुनाव प्रचार पे वहां नहीं भेजा। अब वहां पर BJP बढ़त बनाए हुए हैं और लगभग लगातार ये बढ़त बनती जा रही है।
देखिए, मैं तो पहले दिन से ही कह रहा हूं कि ओला परिवार को सिरे से वहां के लोग नकारने के लिए तैयार बैठे हैं। पहले शीशराम जी, फिर विजेंद्र जी और अब अमित जी। ये वंशानुगत रूप से जो राजनीति का वक्त था वो चला गया। ये राजाओं का राज नहीं। और आपने देखा होगा कि राजेंद्र गुढ़ा ने जो माइनॉरिटी के वार्ड थे, जो अल्पसंख्यक जो इनका खुद का वोट बैंक था, उसको किस प्रकार पंचर किया, ये सबके सामने है। और रही बात कि कौन कहाँ प्रचार करने जाता है नहीं जाता है, मुझे जहाँ उपयोग समझा वहाँ भेजा। और जिन लोगों जिन लोगों ने भी।
आपको रोकना चाहेंगे यहाँ पर विष्णु। इस बीच एक बड़ी खबर दर्शकों को हम दे दें, यहाँ दौसा से आठवें राउंड में congress 7119 मतों से आगे चल रही है। दौसा से ये रुझान आपके सामने और ये आंकड़े हम आपको बता रहे हैं, दौसा से आठवां राउंड हो चुका है और यहाँ congress आगे।